नमस्कार दोस्तों, चलिए एक छोटी सी शायरी के साथ शुरुआत करते हैं। नौकरी नौजवानों के जीवन का श्रृंगार है। नौकरी नौजवानों के जीवन का श्रृंगार है, जिसके बिना परिवार और समाज उन्हें सम्मान की नज़र से नहीं देखता है। ठीक है, तो बिल्कुल नौकरी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है और ज़रूरी नहीं है नौकरी आप कहीं प्राइवेट या गवर्नमेंट ही करो, आप खुद के बिजनेस करो, वो भी एक अच्छी नौकरी है, लेकिन बस काम करो। ज़िंदगी में जब टाइम मिले काम करने का, दम भर काम करो। ठीक है, चलिए देखिए ये थर्टी वन नंबर सवाल है और पढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि I was very, देखिए पहले मैं सबका idioms का मतलब आपको समझाता हूँ, फिर आप समझिए। As swift as an eagle मतलब क्या होता है? वेरी स्पीड होना, बहुत तेज होना। देखिए jumped the gun, jumped the gun मतलब क्या हुआ? जैसे पहले देखिए, पहले ज़माने में शूटिंग होता था इस तरह, जो रेस कोर्स होता था, है ना, तो क्या करता है, गोली चलाते थे तब सैनिक दौड़ते, लोग दौड़ते थे। लेकिन आपको पता होगा, आप स्कूल में भी यदि इस तरह का दौड़ होता होगा तो उसमें कपड़ा गीला जाना या वन टू थ्री बोला जाता होगा, क्योंकि बंदूक तो होते होंगे नहीं। तो उस कंडीशन में क्या कि मास्टर लोग भी बदमाशी करता था, या जो दोस्त होते थे वन टू थ्री को वो भी वन टू और फिर टू बोल देते थे। तो क्या हम लोग हड़बड़ी में दौड़ जाते थे, मतलब थ्री बोले भी नहीं और दौड़ गए। तो shoot the, shoot the gun या जंप द गन में भी ये होता था कि गन शूट हुआ नहीं उसे पहले आप दौड़ गए, मतलब क्या किए, गन को जंप कर दिए, मतलब टेक प्री, मतलब आपने एक्शन पहले ही ले लिया, है ना, समझो। जंप द गन सिंपली मतलब हुआ कि प्री मेच्योरली या हार्शली आपने काम करना। ठीक है, देखिए लिखा हुआ है टेस्टेड वाटर, ठीक है, सू के ले ये फालतू ये दोनों नहीं पढ़िए। तो देखा I was very excited about my new assignment and I send the email without the required attachment, मतलब बिना अटैचमेंट का, मतलब जब हम लोग ईमेल भेजते हैं ना तो कुछ लिखते भी हैं और कुछ अटैचमेंट भी उसमें ऐड करते हैं, कोई डॉक्यूमेंट ऐड करते हैं। लेकिन जो ये की, की क्या है कि, अ, न्यू असाइनमेंट के लिए लिख दी कि न्यू असाइनमेंट, लेकिन अटैचमेंट ऐड करना नहीं भूली और भेज दी, मतलब क्या जंप द गन कर दी, मतलब हड़बड़ी में काम कर दी, है ना, समझो। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए लिखा हुआ है to face the music. Face the music मतलब क्या होता है, मैं आपको इसकी इडियम की ओरिजिन बताता हूँ, आप देखिए इधर फेस द म्यूजिक। देखिए मान लीजिए कोई आर्टिस्ट है, कलाकार है, जो क्या कर रहा है, अ, स्टेज पे स्टेज शो कर रहा है। मान लीजिए इसका स्टेज शो लोगों को पसंद नहीं आया, तो ये इसका सामने वो क्या कर सकता है, लोग क्या करेंगे, चप्पल जूते या जो भी मिलेगा जो आर्टिस्ट है उस पर फेंकेंगे। अब आर्टिस्ट इससे बचने के लिए क्या करेगा, वो पीछे की ओर मुड़ जाएगा, और जब पीछे की ओर मुड़ेगा देखेगा कोई हारमोनिया बजा रहा है, कोई ढोलक बजा रहा है, कोई तबला बजा रहा है, कोई भोपू भोपू ट्रम्पेट बजा रहा है, तो क्या उसको फेस द म्यूजिक करना पड़ेगा, है ना। यानी लोगों की डांट उसको सुननी पड़ रही है, है ना, लोगों की डांट का रिजल्ट है कि फेस द म्यूजिक, है ना। या फिर इसका एक और ओरिजिन होता है कि पहले ज़माने में जो बॉस वगैरह कोई डांटता था ना, तो उसमें तो गाने उतने प्रचलित थे नहीं, तो लोग जो बॉस जो डांट रहा है ना वो इतना तेज़ तेज़ डांटता था जैसे मानो एक गाना लिखा जाए।
जैसे मान लो क्या है, गाना गा रहा है, क्योंकि पहले गाने उतने थे नहीं, तो कोई डांट रहा है तो ऐसे डांट रहा था तो बगल वाले को लगता था कि इसे गाना गा रहा है, तो फेस द म्यूजिक मतलब क्या, एक्सेप्ट पनिशमेंट करना, है ना, यानी पनिशमेंट झेलना। तो face the music that is face the, uh, punishment, मतलब, uh, हो सकता था, uh, थर्ड नंबर हो जाएगा bear the negative consequence of the wrongful action, कि वो गाना गा नहीं पाया, लोग चप्पल जूते मारने लगे, मतलब फेस द म्यूजिक। ठीक है, चलिए ठीक है। स्टीर अप ए हॉर्नेस्ट ने, देखिए हॉर्नेस्ट ना एक कीड़ा होता है, हॉर्नेस्ट क्या होता है, एक कीड़ा होता है, ठीक है। देखिए हॉर्नेस्ट क्या है, एक, एक कीड़ा मधुमक्खी का छत्ता होता है। ये क्या कि आप इसको छेड़ने के मतलब स्टीयर द हॉर्नेस्ट नेस्ट के मतलब अपने लिए खुद मुसीबत लेने के। अब आप मधुमक्खी के छत्ते के छोड़े और मधुमक्खी आपको नहीं छोड़ेगी, आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, मतलब आप क्या किए, खुद प्रॉब्लम को निमंत्रण देने के। तो stir up the hornet's means to cause trouble और provoke a strong situation by interfering with the situation, it is best left alone. अच्छा है कि मधुमक्खी के छत्ते को छोड़ दो, उसको छेड़ने मत जाओ, मतलब आपने ट्रबल को खुद ही प्रोवोक किया है। सिंपल हो, समझ गए। तो stir up a hornet's nest, stir up a hornet's nest that is provoke the trouble, कि आपने ट्रबल को क्या किया, खुद ही प्रोवोक किया, ठीक है। चलिए आगे देखिए, it is raining cats and dog. आज आपने हमारी जी डी, अ, तेईस की जो मैंने idioms टोटल बताया हुआ है आपको, अगर आपने वो idioms देखा होगा ना तो उसमें मैंने बताया था कि पहले ज़माने में ये राजाओं के क्या होते थे, बहुत सारी गलियाँ, ड्रेनेज सिस्टम था, पर बहुत वीक था, क्योंकि सफाई उतना, अ, कोई ड्रेन में जाकर सफाई की व्यवस्था उतनी अच्छी थी नहीं पहले, यानी राजा राजाओं का जो उस समय था उसमें सफाई सिस्टम इतनी अच्छी थी नहीं, तो कई बार भारी भरकम बारिश होता था तो नलियाँ अपने आप साफ हो जाती थी, और वो नलियों में कई बार कुत्ते बिल्लियों के मरे, मरे हुए होते थे, फंसे हुए होते थे। तो जब घनघोर बारिश होती थी ना तो ये कुत्ते बिल्लियाँ के जो, अ, डेड बॉडी है वो पूरा रोड पे बिखरे होते थे। तो उस समय के सिचुएशन ऐसा दिखता था जैसे मानो कि कुत्ते बिल्लियों की बारिश हुई है, तो it is raining cats and dogs मतलब क्या बहुत घनघोर बारिश हुआ है, है ना। तो it is raining very heavily, इसका थर्ड नंबर सही आंसर हो जाएगा। देखिए taking a bull by the horn, मतलब एक बुल है, इसके हॉर्न को पकड़ के इसको मतलब क्या, मतलब गंभीर सिचुएशन है, ट्रबलसम सिचुएशन है, आप उसको क्या बड़ी सावधानी से, बड़ी ब्रेवली उसको हैंडल करना, है ना, ठीक है। तो ये taking the bull by the horn is to confront, मतलब सामना करना या डिफिकल्ट और चैलेंजिंग सिचुएशन। सिंपल भी taking the horn bull by the horn, मतलब उस बुल को हॉर्न के द्वारा कंट्रोल करना, मतलब एक चैलेंजिंग सिचुएशन को, एक डिफिकल्ट सिचुएशन को फाइट करना, ब्रेवली फाइट करना, कन्फ्रंट करना, सामना करना। तो यहाँ पे हो जाएगा to deal with a difficult situation with a very and confident way, यानी चार नंबर, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है, अ, अब मैं सबका अर्थ समझाता हूँ फिर आपको समझाता हूँ। देखिए लिखा हुआ रेंड अराउंड ये सर्कल, एक सराउंड एक सर्कल है, उसके चारों ओर दौड़ना, मतलब अल्टीमेटली आप काम बहुत कर रहे हो लेकिन रिजल्ट नहीं मिल रहा। जैसे आप एसएससी की तैयारी खूब मन धन से कर रहे हो लेकिन रिजल्ट नहीं आ रहा, तो you are running around the circle.
ठीक है। आप पूरी जी जान से तैयारी कर रहे हो एसएससी की, रेलवे की, यूपीएससी की, जो मर्जी आ रहा है सब कर रहे हो, लेकिन कुछ नहीं रिजल्ट आ रहा है, मतलब you are running around the circle, मतलब बस घूम रहे हो, घूम रहे हो, एक ही नाउन नंबर सिस्टम को, एक ही नाउन को, एक ही आर्टिकल को बार बार पढ़ रहे हो, है ना। देखिए पुट आइस ऑन इट, आपने बॉक्सिंग में देखा होगा, आपने बॉक्सिंग में देखा होगा कि जब खिलाड़ी में फाइट होती है और जब ब्रेक होता है तो आइस का एक टुकड़ा लेके कहीं मुँह मुँह में, कभी हाथ में, कभी पीठ में, छाती में लगाया जाता है। मतलब जहाँ मार पड़ी है, जहाँ दर्द हो रहा है, वहाँ पे क्या आइस वगैरह लगाया जाता है कि आपको क्या कूल मिले, शांति मिले, दर्द से राहत मिले। तो पुट आइस ऑन इट मतलब रिलैक्स करना, रिलैक्स देना, कंफर्ट देना, है ना। रिलैक्स कंफर्ट इसका मतलब होता है, रिलैक्स देना, कंफर्ट देना, ठीक है। और call it a day, actually ये कॉल it a day ना, इसका एक्चुअल idioms था जो पहले ज़माने में चलता था, call half it a day, call half it a day, half it a day. मतलब इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए कोई काम मिला आपको, आप बोले यार आधा काम आज कर लेते, आधा काम कल करेंगे। Call it half a day मतलब आधा आज करेंगे, आधा कल करेंगे। तो कॉल it a day मतलब क्या होता है, काम को आपने क्या किया, पोस्टपोन कर दिया। तो वहीं से एक इडियम बन कर आ गया, कॉल it a day मतलब क्या था <clears throat> कि काम को पोस्टपोन कर देना। गिव it a whirl मतलब क्या होता है, गिव it a try, ठीक है। जैसे मान लीजिए पहले ज़माने में एरोप्लेन बना दिया, लेकिन अब चलाएगा तभी तो टेस्ट करेगा, तो गिव it a whirl, इसको एक ट्राई देता, एक घुमावट देता था टेस्ट करने के लिए कि उड़ेगा नहीं उड़ेगा, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई ऊर्जा पूरा है उड़ेगा तो नहीं, मतलब गिव it a whirl मतलब गिव it a try. अब पढ़ते हैं क्या बोला है, the peasant work the whole day in the field, ठीक है, and stopped working in the evening and went to their home, ठीक है, कि काम करना बंद कर दिया और घर चला गया। स्टॉप द वर्किंग, काम ही करना बंद कर दिया और घर चला गया। अब नेक्स्ट डे काम करेगा, मतलब क्या, कॉल it a day कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, ठीक है, समझे। चलिए आगे देखिए, bad blood, bad blood that is bad enmity. Bad blood मतलब क्या होता है, बैड इनिमिटी, एक इनिमिटी होता, नाराजगी होना, दूरीपन होना, इनिमिटी है, इंटीमिटी नहीं, इनिमिटी दुश्मनी होना। तो इसका सेकंड नंबर सही जगह, the gangster had some bitter relation with the local activist, so he warned him to stay out of his business, ठीक है। तो बैड ब्लड मतलब क्या, एनिमिटी होना, दुश्मनी होना, ठीक है। पहले ज़माने में, अ, कुछ बड़ी बड़ी बीमारी, सब ब्लड रिलेटेड बीमारियां होती थी तो लोगों के पास इलाज नहीं होता था, तो इसलिए बोला जाता कि ये तो बैड ब्लड है, मतलब इससे दूर रहो, इसको बोला तुम दूर रहो, ठीक है। तो वही वहीं से आया एंगरनेस होना, बिटरनेस होना, हॉस्टिलिटी होना, ठीक है। देखिए लिखा हुआ एक perfect storm, मैं आपको पिक्चर के माध्यम से समझाता हूँ कि एक आपने पढ़ा कि स्टॉर्म इन टी कप, देखिए perfect storm, एक आप क्या पढ़े, या, या, या स्टॉर्म इन ए टी, या स्टॉर्म इन या टी कप। <laughs> मैं लिख तो रहा हूँ लेकिन लिखा नहीं रहा है ना। तो a storm in a tea cup, ठीक है। देखिए इसको एक perfect storm बोलेंगे, है ना, कि बिजली भी कड़क रही है, आसमान भी काला हो चुका है, समुद्र भी उफान पर है, मतलब क्या एक स्टॉर्म, एक, एक मतलब क्या है, एक कंप्लीट स्टॉर्म है ये, मतलब एक perfect storm है, मतलब एक अच्छी विपत्ति होना, मतलब एक कंप्लीट विपत्ति होना, मतलब जैसे बोले ना विपत्ति कम है ना ज़्यादा है, कंप्लीट विपत्ति है, कंप्लीट तकलीफ है। या वर्स्ट पॉसिबल सिचुएशन, कि कोई सिचुएशन कितना वर्स्ट हो सकता है, ये वो वाला है, ठीक है, समझे। एक perfect मतलब जो सिचुएशन सबसे ज़्यादा वर्स्ट हो, सबसे ख़राब हो सकता है, जैसे आज होली का दिन है और आज होली मनाना ही ना पड़े, तो उससे वर्स्ट क्या हो सकता है, उससे ख़राब क्या हो सकता है। आज दिवाली आप पटाखा ही ना फोड़ो, मिठाइयाँ ना बांटो, घरों में बंद हो जाओ, इससे ये perfect storm है, एक और सिचुएशन, इससे ज़्यादा वर्स्ट नहीं हो सकता। कोई बोलते हैं ना इससे ख़राब नहीं हो सकता, उसी को बोलते हैं perfect storm है, मतलब दम, दबा के स्टॉर्म आया हुआ है। चलिए लिखा हुआ 41 नंबर सवाल देखते हैं। आ, मैं आपको बता दूं कटिंग cloth कुछ नहीं होता है, कफ या tartar. देखिए पहले क्या था ना कि यूरोपियन, यूरोपियन और सेंट्रल एशियाई, आपको पता होगा कि अमेरिका और रसिया या यूरोपियन कंट्री बोलिए या रशियन फेडरेशन, दोनों में लड़ाइयाँ बहुत होती थी। तो जो यूरोपियन लोग थे ना वो सेंट्रल लोगों को tartar बुलाते थे, tartar है ना, tartar बोलते थे, और ये अक्सर इनको कम आंकते थे, मतलब ऐसा इनको यूरोपियन के लोगों को लगता है यार ये लोग तो आएगा धुन देंगे एकदम, है ना, लेकिन एक्चुअली होता नहीं था। यहाँ से जो मंगोल आते थे ना, आप लोग मंगोलों का आक्रमण सुना होगा, इतने खूंखार, इतने मतलब हमलावर होते थे कि यूरोपियन लोग झेल नहीं पाते थे इस चीज़ को। मतलब यूरोपियन लोग क्या सोचे थे कि ये लोग तो tartar है, कमज़ोर है, लेकिन लोग जब हमला करता था ना तब यूरोपियन लोगों को एकदम लगता था कि अब तो नहीं जीत पाएंगे। मतलब किसी की काबिलियत को कम आंकना, मतलब कैच ये tartar मतलब होता है कि ब-, काबिलियत कम आंकना, किसी की काबिलियत को क्या कम आंकना, कैच ये tartar, ठीक है। और ये सेकेंड नंबर इसका ये था। Casting pearl before swine, swine मतलब सुअर होता है, पियर, पियर मतलब मोतियाँ, सुअर के सामने मोतियाँ गिरा देने से सुअर का थोड़ी ना उसको पहन लेगा, समझो, उसके लिए वो कोई वैल्यू नहीं है। तो casting pearl before swine मतलब कोई वैल्यू, जैसे होता है ना कि भैंस के आगे बीन बजाना, मतलब भैंस को कोई फर्क नहीं पड़ता, वही है casting pearl before swine मतलब सेम है कि कोई फालतू काम करना, casting pearl before swine मतलब फालतू काम करना। एक था barking up the wrong tree मतलब गलत दिशा में काम करना, है ना। ये लिखा हुआ है damsel in distress, damsel मतलब होता है इसको हीरोइन बोल सकते हो, दुल्हन बोल सकते हो, राजकुमारी बोल सकते हो। वो डिस्ट्रेस में है, डिस्ट्रेस मतलब क्या है, तकलीफ में है, मतलब helpless women. Damsel in distress मतलब हेल्पलेस वोमेन, वो इंतजार में है कि कोई हीरो आएगा मेरे को बचाएगा, ठीक है। Damsel in distress मतलब क्या, तो अब इसका मीनिंग समझते हैं कि क्या है। My business partner thought I would simply accept their cheating but they will soon realize that I am more powerful than they have.
थिंग या कुछ भी होगा यहाँ लिखा हुआ, मतलब ये कैफ एट कच ए tartar, मतलब बगल वाले की काबिलियत को कम मापना। जैसे यूरोपियन लोग मंगोलों को, जो सेंट्रल एशियाई कंट्री के लोग थे, उनको tartar बोला कि उनको कमज़ोर आंकते थे, लेकिन वो था नहीं, वो बहुत धाकड़ थे। ठीक है, चलिए आगे देखिए, सुअर के सामने मोतिया बरसा रहा। अब सुअर क्या है इसकी अहमियत समझेगा। एक डैमसेल है जो डिस्ट्रेस तकलीफ में कोई हीरो आगे बचा रहा है, तो यार damsel in distress का सिंपल मतलब होगा कि योमैन इन नीड, है ना, टू बी रेस्क्यू। चलिए ठीक, आगे। ठीक है, देखिए 42 नंबर लिखा हुआ है, your career is now completely obsolete होना, खत्म हो जाना। देखिए hanging in by a thread, इसका मतलब क्या होता है, जैसे देखिए पहले ज़माने में क्या था कि राजा को किसी को, आज क्या होता है, थर्ड डिग्री होता है पुलिस स्टेशन में, थर्ड डिग्री होता है, या फिल्मों में भी देखा होगा कि गलत जवाब दोगे तो सीधा बंदूक से गोली चल जाएगा। मतलब उस समय hanging by a thread होता था, मतलब क्या था कि एक, एक रस्सी लिया जाता था, एक रस्सी और इसे इस तरह से एक तलवार लटका दिया जाता था, है ना, और जो अपराधी होता उसको नीचे रखा जाता था और राजा उसको पूछता था कि बताओ तुमने ये काम किया कि नहीं किया। यदि राजा को लगता वो झूठ बोल रहा है तो एकदम रस्सी को तोड़ देता, तलवार एकदम घूप से उसके शरीर में। तो इस डर से जो अपराधी की कहीं तलवार मेरे शरीर में ना घुस जाए, अरे मेरी इस तरह hanging by a thread होता, मतलब क्या एक खतरा हमेशा उसके सामने लटकता रहता कि कहीं आज तुम्हारा जो है गलत किया तो फिर ये चाबुक घुसेगा अंदर, है ना। तो hanging by a thread मतलब खतरा लटकना, है ना, यानी एकदम डेंजर सिचुएशन में होना, है ना। तो डिस्क्राइब ये प्रीकेरियस सिचुएशन। देखिए ये लिखा हुआ है as dead as a doornail. आप डोरनेल तो नहीं समझोगे, मैं आपको पिक्चर के माध्यम से समझाता हूँ। देखिए ये है डोरनेल। पहले ज़माने में जो खपड़ेल घर होते थे या राजा महाराजाओं के घर होते थे, उसमें क्या था कि इस तरह का नील लगाया जाता था और थोड़ा सा ऊपर में बेंट किया जाता था और फिर इसको हथौड़ी से ठोक ठोक के जो थोड़ा बेंट वाला है ना, इसको लकड़ी के ही अंदर घुसा दिया जाता था। मतलब ये नेल ऐसा लगता था कि जिसको कोई खोल ना सके, यानी अगर आप इस चीज़ को ज़बरदस्ती निकालने की भी कोशिश करो तो आप नहीं निकाल पाओगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, यदि निकाल भी लिए तो ये इतने ख़राब हो जाते थे कि दोबारा ये टूटने लगते थे, मतलब इस नेल का दोबारा इस्तेमाल नहीं हो सकता। जैसे देखिए ये है, ये सारे डोरनेल लगे हुए, ये इसी तरह पीछे थोड़ा सा घुमाया गया और फिर लग ठोक के इसको लकड़ी के अंदर घुसा दिया गया। ये सारी चीज़ें देखिए यहाँ पिक्चर में दिखाया गया, आपने अपने घरों में भी देखा होगा कि इस तरह का डोरनेल लगा होता है, वो इस तरह डेड होता है कि इसको दोबारा इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, है ना। तो as a door dead as a doornail मतलब उस चीज़ का दोबारा इस्तेमाल नहीं हो सकता, वो एक बार ख़त्म हो गया, ऑब्सोलेट हो गया। तो यही लिखा हुआ है यहाँ पे कि your career is now obsolete, आपका करियर ख़त्म हो चुका है, मतलब you are now as dead as a doornail. यहाँ से पता dead even मतलब होता है एकदम इक्वल होना, ठीक है, इक्वल होना, dead even मतलब इक्वल होना, equal in talent, equal in body, equal in size, something, मतलब किसी भी चीज़ में दो चीज़ों में डिफ्रेंशिएट मत करना, एकदम dead even होना मतलब सेम होना, इक्वल होना। और moving like a worm, और कीड़े मकोड़े क्या एकदम कांस्टेंट मूव कर रहे हैं, तो moving like a worm में कांस्टेंट होना, है ना, काम के पीछे जो है कांस्टेंट होना।
ठीक है, चलिए आगे। लिखा हुआ Hit the jackpot. Jackpot मतलब क्या, आज भी हम लोग मजाक में बोलते हैं कि यार तुमको तो जैकपॉट लग गया, मतलब क्या अनएक्सपेक्टेड एडवांटेज होना। मतलब जैसे होता है ना कि आप करोड़पति बनने के, आज आजकल आईपीएल का चल रहा है, टीम इलेवन में लोग पैसा लगाते हैं, तो वहाँ पे कोई करोड़ों रुपया जीत गया, मतलब आपको जैकपॉट लग गया है, मतलब अचानक लाभ मिल गया है ना। गेनिंग ए बिग सक्सेस इसका एक आंसर हो जाएगा कि बड़ा सक्सेस तुरंत मिल जाना। चलिए ठीक, आगे देखा हुआ कट corners. कट कॉर्नर मतलब पिक्चर को देखिए, जैसे मान लीजिए एक रोड होता है, हम लोग भी देखोगे, मान लीजिए आप आ, कोई आसपास की पहाड़ी क्षेत्रों में जो टूरिज्म का सेक्टर है, कई राज्यों में उसके अपने अपने पहाड़ होते हैं जहाँ लोग घूमने जाते हैं। तो आप पहाड़ से, हम लोग झारखंड में है पारसनाथ की पहाड़ी, तो जब हम लोग पारसनाथ की पहाड़ी पे चढ़ते हैं तो चढ़ने के दौरान क्या तो बहुत घुमावट होती है पहाड़ों में, ऐसे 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 ऐसे। तो हम लोग क्या करते हैं एकदम सीधे, मतलब पहाड़ के एकदम कट कॉर्नर करते हैं, मतलब ऐसे घूम के ना जाके सीधे चले जाते हैं, फिर ऐसे घूम के ना जाके सीधे चले जाते हैं, मतलब चढ़ जाते हैं थोड़ा, मतलब कॉर्नर को कट कर देते हैं। मतलब जैसे देखिए एक रोड है, आपको ऐसे जाना चाहिए, लेकिन क्या किया कट कॉर्नर, मतलब ऐसे ही घुस गया है ना। कट कॉर्नर मतलब काम का जो छोटा सा रूप है, यानी काम को जल्दी करना, काम को जल्दी फिनिश करने के लिए जो छोटा छोटा रास्ता हो वो ढूंढना है ना, वो होता है कट कॉर्नर। तो इसमें क्या आंसर हो सकता है सोचिए। I always make sure to cut corner, I am driving to save time, बिल्कुल नहीं होगा कट कॉर्नर का मतलब। ठीक है, देखते हैं। I cut corner to finish my project on time, my boss praise me for my hard work. ठीक है, यही सही आंसर होगा। ठीक है, कि मैंने कट, मैं टेक ए शॉर्टकट लेना ताकि काम निकल सके, है ना। तो थर्ड नंबर इसका सही होगा कि मैंने कट कर, मैंने काम को जल्दी कंप्लीट कर देना। ठीक है, चलिए आगे 45 नंबर सवाल। देखिए true colour मतलब क्या होता है, मैं आपको इसका idioms समझाता हूँ। आज भी होता है कि आ, समुद्र में क्या होता है, समुद्र के लुटेरे होते हैं, है ना। मान लीजिए कोई शिप जा रहा है तो हर शिप में उस देश का अपना झंडा लगा होता है। तो जो लुटेरे होते हैं ना, वो भी क्या करते हैं, देख लो, अरे ये, ये झंडा जो है ब्रिटेन के हो, तो ये भी अपना झंडा ब्रिटेन का लगा लेते हैं और एकदम इसके नज़दीक चले जाते हैं, है ना। अब ये भी जहाज़ को लगता है ये तो मेरे देश का झंडा है, तो ये मेरा मतलब अपना दोस्त वाला जहाज़ है, तो ये इसके समीप आराम आराम से जाते हैं। लेकिन जब ये जहाज़ लुटेरे इसके जहाज़ के समीप पहुँचते हैं, तभी अपना असली रंग दिखाते हैं, यानी अपना हिडन रंग, अपना हिडन टैलेंट। तो true colour मतलब क्या, हिडन का टैलेंट, हिडन, हिडन जो आप जो मन में अपनी इच्छा दबा के रखे थे ना कि हम ये कर देंगे, वो वही true colour. He showed his true colour, मतलब जो हिडन एजेंडा था उसका, हिडन एजेंडा है ना। true colour मतलब क्या हो जाएगा, हिडन एजेंडा। तो हिडन जो उसका प्लानिंग था वो सब true colour, अपना रंग दिखाना। जैसे बोलते हैं ना कि यार तुम तो अपना रंग दिखा दिए, है ना। white elephant मतलब एक्सपेंसिव होना। आपको मैंने GD 2023 में बताया था कि थाईलैंड में लोग एलिफेंट पालते हैं और वहाँ पर सफ़ेद एलिफेंट मिलता है जिसको बार बार धोने की ज़रूरत पड़ती है। सफ़ेद एलिफेंट में जल्दी जल्दी गंदा हो जाता है।
तो क्या है वो खर्चीला हो जाता है ज़्यादा, खर्चीला ज़्यादा होता है। उसको बाल को सफ़ेद रखने के लिए तरह तरह के मटेरियल का इस्तेमाल, मतलब white elephant क्या एक्सपेंड मतलब एक्सपेंसफुल होता है, खर्चीला होता है। तो white elephant मतलब एक्सपेंसफुल होना। bed of roses मतलब गुड टाइम होना, ठीक है। <clears throat> bed of roses मतलब गुड टाइम। <clears throat> और देखिए लिखा हुआ है हॉट पोटैटो। हॉट पोटैटो मतलब सिंपली होता है कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होना, जो डिफिकल्टी होना, सरपास करना, मतलब दूसरे को पहनावा देना। जैसे आजकल ऑफिस में होता है कि मान लीजिए कोई काम आ जाए तो लिटरली क्या होता है कि एक काम इसको काम हमको मिला, हम किसी और को पास कर दिया, तुम कर दो। मतलब मेरे पास डिफिकल्टी था, हमने लेके दूसरे को दे दिए, जाओ तुम करो। आज भी जो होता है घर में छोटे मोटे त्यौहार होते हैं, गाँव घर में पूजा पाठ होता है, तो लोग क्या करता है, लगता है कि मेरे को करना पड़ेगा, छोड़ छाड़ के भाग जाते हैं, दूसरे को थमा जाते हैं। तो ये हॉट पोटैटो मतलब ट्रीट ला के हॉट पोटैटो मतलब डिफिकल्टी या प्रॉब्लम या जो समस्या है उसको क्या पास करते हैं। जैसे मान लीजिए तवा में गरम गरम आलू निकला है, हाथ में लगता है लोग लगा रेडी तू मतलब दूसरे को ट्रांसफर कर देते हैं ना, हॉट पोटैटो। आपने वेलकम मूवी में देखा होगा कि वो जो एक वो होता है पहाड़ पे जो छोटा सा लकड़ी का घर होता है और जो गुंडा होता है वो जो बेस में जो लकड़ियाँ होती है उसको सबको काट देता काट रहा होता है, और इधर जो गुंडा होता है वो म्यूजिक बजाता है कि बॉल को ट्रांसफर करे। वो क्या है हॉट पोटैटो वाला सीनरी हो जाता है ना कि अक्षय कुमार जो है बॉल इसको देता है, कटरीना कैफ को, कटरीना कैफ उसको दे देता है। मतलब क्या सब एक दूसरे को पास कर रहे होते हैं प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम वाला के अंदर जो रखेगा उसको कूदना पड़ जाएगा पहाड़ी से, समझो। तो वही हॉट पोटैटो, समझे। तो चलिए आज की वीडियो यहीं एंड करते हैं, धन्यवाद।